हलो बच्चो पिछली कक्षा में हमने रिविजन किये थे नमबर एक रिदिंग कमप्रीहंजन जो की गुडिया की चुनरी से था है कि ने बच्चो आज हम फिर से रिवाइस करेंगे और आज किस पर करेंगे नमबर दो रिदिंग कम्प्रिहेंशन गुत्रू कबूतर हाँ बच्चो गुत्रू कबूतर कम्प्रिहेंशन हम कर चुके हैं आज उससे हम फिर से और एक बार रिवाइस करेंगे आईए बच्चो, चलते हैं, तो आईए बच्चो, प्रशन पढ़ लेते हैं, नीचे दिये गए पंक्तियों को पढ़िये और प्रशनों के उत्तर लिखी, हाँ बच्चो, आपको तो पता ही है, जब भी हम reading comprehension करते हैं, तो कुछ सब्द, ओ, सोरी, कुछ वाक्य दिये जाते है कुछ पंक्तियों दिये जाते हैं, जिस पर बाद में प्रशने दिये जाते हैं, और हम उसके उत्तर लिखते हैं, ये तो आपको पता ही है, तो देखिए, यहाँ पर भी कुछ पंक्तियों दिये गए हैं, और एक बाद, इसे याद करना नहीं है ना, सिर्फ पढ़ कर समझन इसे ठीके एक कबूतर था वो बहुत भूका था नीम की दाल पर गुटर गुटर कर रहा था रुची का एक डलिया लाई अमरूत चीकू कीनू भी लाई रुची का दलिया रख कर चली गई घर की खिर की खुली हुई थी गुतरू उड़क भीतर आ गया वच्चो ये था प्रस्न के कुछ पंग्तिया आईए आगे चलते हैं और देखते हैं कि कौन-कौन से प्रस्न दिये है तो बच्चो आप लोगों को तो पता ही है क्योंकि ये तो पहले से दिया गया है आज तो बस हम रिविजन ही कर रहे हैं है कि ने बच्चो तो आईए देखते हैं कौन भूखा था हा बच्चो नंबर का प्रस्न कौन भूखा था उत्तर गुत्रू कबूतर भूखा था हा बच्चो कौन भूखा था गुत्रू कबूतर भूखा था नंबर ख गुत्रू नीम की दाल पर क्या कर रहा था उत्तर गुत्रू नीम की दाल पर गुतर-गुतर कर रहा था हाँ बच्चो गुत्रू नीम की दाल पर गुतर गुतर कर रहा था नमबर गह दलिया कोन लाया हाँ बच्चो दलिया कोन लाया उत्तर है रुचिका दलिया लाई हाँ बच्चो रुचिका दलिया लाई नमबर गह रुचिका और क्या क्या लाई रुचि का और क्या क्या लाई उत्तर है रुचि का अमरूत चीकू और कीनू भी लाई तो चलिए बच्चों और एक बड़ पढ़ लेते हैं और एक बड़ रिवाइस कर लेते हैं जेकी नहीं नमबर का कोन भुखा था गुतरु कबूतर भूखा था गुतुरू नीम की दाल पर क्या कर रहा था? गुतुरू नीम की दाल पर गुटर गुटर कर रहा था नमबर गर, दलिया कोन लाया? रुचि का दलिया लाई नेक्स्ट, रुचि का और क्या क्या लाई? उत्तर है, रुचि का अमरूत, चीकु और कीनू भी लाई हाँ बच्चो रुचिका अम्रू चीकू और कीनू भी लाई आईए आगे चलकर देखते हैं दूसरे प्रस्णों को तो बच्चो नमबर गुत्रू भीतर केसे आया हाँ बच्चो गुत्रू भीतर केसे आया गुत्रू भीतर खुली हुई खिरिकी से आया रुचिका क्या रख कर चली गई उत्तर है रुचिका दलिया रख कर चली गई नमबर च्चो दिये गए सब्दों के उल्टे अर्थ लिखी हाँ बच्चो देखे यहाँ पर एक दो तीन दिये गए है उनके आपको क्या लिखने है उल्टे अर्थ यानि की ओपोजित बहुट कम एक अनेक भीतर बाहर तो ये है ओपोजित तीके तो बच्चो आईए और एक बार पढ़ लेते हैं आप भी मेरे साथ परकर रिवाइस क किजिए गुत्रू भीतर के से आया गुत्रू भीतर खुली हुई खिरकी से आया रुचिका क्या रख कर चले गई रुचिका दलिया रख कर चली गई नमबर च्च दिये गए सब्दों के उल्टे अर्थ लिखिए उपोजित वर्ड लिखिए नमबर एक बहुट कम एक अने भीतर बाहर तो बच्चो ये था नमबर दो कम्प्रिहेंशन गुत्रू कबूतर का रिविजल तो आज के लिए इतना ही मिलते है अगली वीडियो में बाबाई